Hello guys, good morning, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे हो और <laughs> मैं तो ठीक ठाक हूँ। मतलब अभी ना ये संडे का क्लिप है और आज फिर से सैटरडे आ गई है। बीच में मैं कुछ Q and A videos post की, इसके वजह से ये सारे क्लिप्स मेरे पास रह गया था। पर आज का दिन ना मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग था हमारे लिए और बहुत ही अच्छा बीता। जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ जिस दिन, उस दिन तो स्ट्रगल की मैं बहुत ज़्यादा। ये वीडियो भी मैं कल पोस्ट करने की कोशिश की और तीन साढ़े तीन घंटा बैठे रहने के बाद भी ये मेरा जो वीडियो है वो एक्सपोर्ट नहीं हुआ। हर बारी ऐसे कुछ thirty percent thirty five percent होने के बाद वो स्टक हो रहा था and it was not happening. फिर जाके मैं सोची कि आपको एक बार पूछ लेती हूँ क्योंकि ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है, तो मैं कम्युनिटी पोस्ट में भी डाली थी और आप सब वेट कर रहे थे वीडियो के लिए। उसके बाद भी I tried for one hour but it did not happen, so then I left it. I think मेरे लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम हो गया है और उसको मुझे फिक्स करना पड़ेगा एज सुन एज पॉसिबल। इसी महीने मुझे लैपटॉप ले लेनी चाहिए थी पर इतना ज़्यादा पैसा नहीं आया था क्योंकि एडिटिंग के लिए एक अच्छा लैपटॉप लेना पड़ेगा मुझे, which will be really costly, और इतना पैसा तो आया नहीं था। अब पता नहीं नेक्स्ट मंथ कैसा आएगा क्या नहीं, मुझे लगता है मेरे सैलरी से इन्वेस्ट करना पड़ेगा थोड़ा सा पैसा, पर कोई बात नहीं। I think मैं नेक्स्ट मंथ तो ज़रूर ले लूँगी। नेक्स्ट मंथ नहीं मतलब इसी महीने के एंड में, क्योंकि मुझे काम करने के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। मैं आपको समझा नहीं सकती, कभी-कभी ऐसा लगता है मुझे गुस्से में आके कि मैं लैपटॉप तोड़ दूँ मतलब। और ऐसा प्रॉब्लम कब होता है पता है, जब आप पूरा एडिटिंग कर लेते हो और आप मतलब लास्ट बस टेन परसेंट बचा है जो कि है एक्सपोर्ट होना, उसमें आपका कोई काम नहीं होता। आपका जो भी काम है क्लिप्स को एक साथ इकट्ठा करके उसको सजा लेना है, then you put the voice over, सब कुछ करने के बाद बस लैपटॉप जो है उसका काम है इसको एक्सपोर्ट करना, और वो भी काम ये नहीं कर पा रहा है। बीच में पता नहीं क्या रीज़न है क्यों हो रहा है ऐसा। पहले एक बार हुआ था पर इतना मतलब एक दो बार हुआ, उसके बाद it it happened and I posted that video, पर इस बार तो हुआ ही नहीं। मतलब then I had to give up, I mean give up, I don't give up easily. I think I tried for like fifteen sixteen times, after that I was like oh you know what, इससे ज़्यादा नहीं होगा, तो मैंने छोड़ दिया था वहाँ पर। और यही सब बात करते करते देखो हमारा सारा काम हो गया। संडे के जितने भी काम थे, क्लीनिंग वगैरह, डीप क्लीनिंग, सब कुछ हम संडे को करते हैं क्योंकि ऑफकोर्स मेरे हस्बैंड होते हैं। मैं ऐसे करती रहती हूँ पर डीप क्लीनिंग तो नहीं होता है, सब कुछ संडे को ही हम कोशिश करते हैं करने का, अगर मेरी फ्लाइट नहीं है तो। जैसे कि आज मेरी फ्लाइट नहीं थी, कल रात को लौटी मैं फ्लाइट करके और कल सुबह फिर से फ्लाइट है, तो एक ही दिन छुट्टी मिली, लकीली इट वाज संडे, तो we can go out somewhere in the evening. मैं थोड़ी देर सो गई थी दोपहर को क्योंकि रात को जब आप लेट नाइट लौटते हो ना, उसके बाद दो तीन घंटा जितने भी सोते हो वो आपका नींद जो है वो पूरा नहीं होता है। अभी भी जो सोई ना उसमें भी नींद पूरा नहीं हुआ और कल भी मुझे पाँच बजे उठना पड़ेगा, तो उसमें भी तीन चार घंटा ही सो पाऊंगी मैं। तो ऐसे ही हो जाता है कभी कभी बैक टू बैक पाँच दिन मैं ऐसे ही बस चार पाँच घंटे चार पाँच घंटे हर रोज सो के काम करती हूँ, तभी जाके बहुत एग्जॉस्ट हो जाती हूँ, फिर जाके बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, अब कभी कभी एक दिन छुट्टी लेना पड़ता है तब, इसीलिए मैं उस दिन छुट्टी ली थी, याद है आपको। तो हाँ ये देखो, ये वाला ड्रेस ड्रेस नहीं, एक टॉप और एक ये बॉटम जीन्स जैसा ही है ये। तो ये पहन रही हूँ मैं यूजुअली मैं ऐसा नहीं पहनती, मैं वन पीस पहन लेती हूँ, कुछ बॉटम्स और टॉप पहनती हूँ तो उसके साथ श्रग वगैरह कुछ लेती हूँ। पर ये जो टॉप है ना, इसका एक अपना ब्यूटी है, एक इसके ऊपर से मैं कुछ श्रग पहनूँगी तो ये जो डॉल लाइक एक लुक है वो चला जाएगा, इसीलिए मैं इसके ऊपर से कुछ भी नहीं पहन रही हूँ। मैं बस थोड़ा सा बालों को ड्राई कर लिया and then I just comb my hair, थोड़ा सा लिपटिन लगा लिया था। सोच रही थी मस्कैरा लगाऊंगी पर नहीं, मस्कैरा नहीं लगाऊंगी, बारिश हो रही है बीच बीच में और वाटर प्रूफ मस्कैरा नहीं है मेरे पास तो पिघल जाएगा। और ये लिपटिन के ऊपर से ना टिश्यू पेपर से एक बार डैब कर लो तो थोड़ा ज़्यादा नेचुरल हो जाता है और मुझे ऐसे नेचुरल लुक ज़्यादा पसंद है। अभी निकल गए हम और मैं सोच रही थी गिम्बल लेके जाऊंगी, पर गिम्बल सेट करने के बाद भी मैं गिम्बल लेके नहीं गई। ये देखो गिम्बल से शॉट लिया मैंने, ये पेनी यहाँ पे सो रही है मेरे कपड़े के ऊपर। और ये देखो ये मेरा गिम्बल है, देख रहे हो कितना बड़ा है और कितना हैवी है, बहुत हैवी है। मेरा कैमरा ढाई किलो का है और गिम्बल साढ़े तीन चार किलो का है। तो ये सात आठ किलो का चीज़ मैं अभी बाइक में जा रहे हैं हम, इसीलिए नहीं ले रहे हैं। और बारिश भी आ रही है बीच बीच में, तो my husband is saying कि बारिश आ जाएगी फिर प्रॉब्लम हो जाएगा और इसको ऐसी फटाक से खोल के आप बैग में नहीं डाल सकते, मुश्किल होता है। Neither I have that bag, मुझे एक बैग खरीदना पड़ेगा कैमरा गिम्बल इन सब चीज़ के लिए। हाँ तो लैपटॉप जब खरीदूंगी ना तब एक बैग भी खरीद लूँगी मैं। ये देखो हम निकल गए, यहाँ पे थोड़ा सा ट्रैफिक मिला था, यहाँ पे एक मॉल है तो इस जगह थोड़ा सा ट्रैफिक होता है, यूजुअली संडे को ट्रैफिक नहीं होनी चाहिए। और बाकी रास्ता हमें खाली मिला। ये देखो कितना सुंदर लग रहा था, ये ना ब्रिज है आ, मतलब वॉक करके जाने के लिए। हम लोग मोस्टली ना कभी ऐसे निकलते हैं तो कुछ प्लान करके नहीं निकलते हैं, हम ऐसे ही निकल जाते हैं, फिर रास्ते में जाके सोचते हैं कि कहाँ जाए कहाँ नहीं जाए। मोस्टली हम लोग सॉल्ट लेक की तरफ चले जाते हैं। अगर आप कोलकाता से हो तो आपको पता होगा सॉल्ट लेक। और ये देखो ये एक एयरक्राफ्ट ये टेक ऑफ करा था, बहुत पास से दिख रहा था तो मैं आपको दिखा रही थी। और जब भी ऐसे कोई एयरक्राफ्ट टेक ऑफ कर रहा होता है ना, मैं देखती हूँ तो बस मैं एक ही बात सोचती हूँ कि यहाँ पे जो क्रू लोग हैं इन लोग को अभी थोड़ी देर में ही काम करना पड़ेगा, मतलब they must be thinking कि इसके बाद क्या काम करना है क्या नहीं है। हाँ हम सेफ्टी के बारे में भी सोचते हैं टेक ऑफ के टाइम पर, you need to do certain procedure, you have to prepare your mind कि बाय चांस कुछ हो जाए तो आपको क्या करना है। पर बैक ऑफ द माइंड बहुत सारे चीज़ चलता है पता है। और ये देखो हम पहुंच गए हैं सॉल्ट लेक, मतलब हम कहीं जा नहीं रहे, ऐसे घूम रहे हैं कहीं भी। अब हम लोग मोस्टली जब कहीं जाने का नहीं होता है हम एको पार्क चले जाते हैं, आप देखे होंगे। और ये देखो नर्सरी है, बंद हो गया है पता है। और एक था खुला था पर हमें जाने का, मैं नहीं गई, मैं हस्बैंड बोल रहे थे जाना है। और ये शॉप कितना सुंदर लग रहा था, सी ये एक शॉप है, I think चाय के, चाय कॉफ़ी के लिए है शायद। और इतना प्रिटी था, बहुत अच्छे से सजा के रखे थे। I wish कि मैं ना दिन में आती तो आपको दिखाती। ये जो एरिया है ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, सॉल्ट लेक जो एरिया है, और मुझे यहाँ पे घर लेने का मन है पता है, पर ये जगह बहुत एक्सपेंसिव है। मैं हमेशा मेरे हस्बैंड को बोलती हूँ क्या यहाँ पे घर लेना पॉसिबल नहीं है, एंड then he says कि नहीं पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे करोड़ों से ज़्यादा प्राइस है चीज़ों का और यहाँ पे कुछ खाली भी नहीं है। पर मुझे बहुत सारी जगह खाली दिखे पता है, पर हाँ पता नहीं जो भी। अब एक मेला दिखा हमको तो हम सोचे कि अंदर जाके देखते हैं किस चीज़ का मेला है, क्योंकि अभी तो कुछ है नहीं। फिर जाके देखा कि ये रथ यात्रा के लिए है और रथ यात्रा बहुत दिन पहले हो गए, फिर भी मेला था अभी तक और ये आज ना लास्ट दिन था। तो हम गए अंदर और जाके तो मैं शॉक्ड हो गई, मतलब इतना बड़ा मेला मैं कोलकाता में पहली बार देखी इतना बड़ा मेला। होता है यहाँ पे मेला बहुत सारे, अब टाइम ही कहाँ होता है हमारे पास। और यूजुअली क्या होता है कि ये सारे जो स्पेशल ओकेशन होती है ना, दिवाली, दुर्गा पूजा या जो भी ओकेशन आप सोच सकते हो, उसमें हमें हमारी छुट्टी नहीं होती है, तो हम कहीं जा नहीं पाते हैं। मुझे बहुत दुख होता है जब दुर्गा पूजा और दिवाली के टाइम पर मेरी फ़्लाइट होती है ना, फ़्लाइट पर जाने का मन ही नहीं करता। इस बार भी मुझे दुर्गा पूजा में छुट्टी नहीं मिली और ना ही तो दिवाली में मिली है। आ, कैसे भी करके मैं बस भाई दूज में छुट्टी लिया, तो हाँ भाई दूज में मैं घर जाऊंगी। इस बार मैं चार साल के बाद घर जाऊंगी। 2018 में भाई दूज मनाई थी मैं भाई के साथ, भाई आया था, मैं नहीं जा पाई थी क्योंकि एक ही दिन छुट्टी थी और उसके नेक्स्ट डे मेरी फ्लाइट थी सुबह सुबह। और इस बार मैं जाऊंगी after four years. I hope, like पहले से बोल रही हूँ, पहले से बोलने से दिक्कत हो जाती है मुझे हर बारी, पर आपको बता दिया और आप भी प्रे करना हाँ कि मैं इस बार भाई दूज में घर जा पाऊँ, मुझे बहुत मन है हाँ। और मैं भी प्रे करती हूँ अगर आप भाई दूज मनाना चाहते हो अपने भाई के साथ, आपको भी छुट्टी मिले काम से ताकि आप वो दिन सेलिब्रेट कर पाओ। ये देखो सेरामिक का ये दुकान मुझे बहुत पसंद आया था, ये छोटे छोटे कप्स दिख रहे हैं ना आपको, मैं लेना चाहती थी पर मेरे हस्बैंड मना कर दिया, बाद में खरीदूंगी कभी, छोड़ो। ये राइड्स मैं आपको दिखा रही थी, बहुत सारे राइड्स थे यहाँ पे पता है। फिर हम फुचका भी खाए यहाँ पे और आप में से कुछ लोगों से भी मिली मैं और मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलकर। आप लोग आके मुझे जब भी ऐसे बोलते हो ना कि दी मैं आपके वीडियो देखती हूँ और पेनी कैसी है, कभी ऐसा भी होता है कि आप लोग सीधा आके मुझे ये पूछते हो कि पेनी कैसी है, तो हाँ मुझे बहुत अच्छा लगता है। फिर ये देखो ये सारे राइड्स है, ये एक ऐसे गाड़ी जैसा है, रेलगाड़ी जैसा, ये तो इजी है, इस पे चढ़ सकते हो। और ये वाला मुझे ना चढ़ने का बहुत मन करता है, पर ऐसे किधर भी घूम जाता है ना तो मुझे डर लगता है, अगर ऐसे कुछ मतलब सर घूम गया तो। कोई पार्टनर चाहिए होता है आपको पता है ये सब राइड्स में चढ़ने के लिए। ये मेरी गो राउंड है, मैं मेरे दोस्त के साथ पहली बार चढ़ी थी मेरी गो राउंड में, वही पहला और अभी वही लास्ट है फिलहाल। तो आज मैं चढ़ना चाहती थी, मैं बोली मेरे हस्बैंड को और हर चीज़ के लिए इन्होंने मना कर दिया। और मेरे दोस्त को याद होगा, if you are watching I still remember, मुझे बहुत मजा आया था पता है उस बार। थोड़ा सेफ्टी का problem in the sense like कोई बेल्ट वगैरह नहीं होता, फर्स्ट दो तीन बार आपको थोड़ा डर लगती है जब आप ऊपर से नीचे की तरफ आते हो, पर then you get use to. तो हाँ अगर आपका भी ऐसा कुछ एक्सपीरियंस है आप मुझे बताना। हाँ मेरी गो राउंड कभी चढ़े आप और कोई दूसरा राइड चढ़े आप कहीं पार्क में जाके या कोई मतलब मेले में जाके, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। और ये दुकान लास्ट टाइम जब मैं मेरे दोस्त के साथ गई थी ना तब भी, भी था वहाँ पे, और ये सेम सेल्समैन भी था। तो if she is watching she will also recognise this shop and the salesman. यहाँ से मैं एक चीज़ खरीदी, अभी हर चीज़ के लिए मना किए तो ये तो मैं छोड़ने नहीं वाली थी, यहाँ पे मुझे कुछ लेना ही था। So as a souvenir we have taken one this wooden box. आप वो शॉर्ट वीडियो में देखे होंगे, घर जाके मैं आपको फिर से दिखाती हूँ। ये ना वॉच रखने के लिए खरीदी मैं, ज्वेलरी बॉक्स जैसा है, इसके अंदर ज्वेलरी तो है नहीं मेरे पास, तो मैं वॉचेज रखूंगी। वॉचेज मेरे लिए ज्वेलरी है अभी तो। और ये बाहर आके भी देखो इतने सारे दुकान बाहर भी लगे थे, तो हाँ भगा के लेके आया। एक्चुअली मुझे और थोड़ा देर रहना था, आपको भी थोड़ा देर दिखाना था, पर my husband is like late हो रहे हैं, बारिश आ जाएगी, जल्दी चलो जल्दी चलो। तो फिर हम निकल गए। अभी हम बाइक लेने के लिए जा रहे हैं और जब तक ये बाइक लेके आ रहे थे तब तक मैं आपको बाहर दिखा रही थी। और ये देखो हम मेला छोड़ के जा रहे हैं अभी। और हाँ इस बार तो मैं घर नहीं जा पाई, हमारे घर के वहाँ भी रथ यात्रा के लिए बहुत बड़ा मेला लगते हैं, दस दिन के लिए मेला चलता है। और बचपन में मैं जाती थी, याद आ गया वो सारे दिन मुझे तो दोस्तों के साथ। आ, हाँ स्कूल फ्रेंड्स जो है अभी तो यहाँ पे जो दोस्त की बात करी वो तो मेरी कलीग थी, पर कलीग से भी ज़्यादा वो मेरी दोस्त है। मतलब first few months only we have had, not even few months, हम एक साथ रहते थे जब हम बैंगलोर गए ना ट्रेनिंग के टाइम पर, तो हम तीन लड़कियाँ एक साथ रहते थे और उस समय से हम तीनों का ना एक अलग ही बॉन्ड बन गया। और वो बॉन्ड मतलब I am so lucky and I am so happy to say that वो बॉन्ड अभी भी है। तो हाँ ये बॉक्स है जो जिसके बारे में बात कर रही थी, ये वुडन बॉक्स है, इसके ऊपर ऐसे काम किए हुए हैं, मतलब ये I think handmade है और अंदर ना ऐसे रेड कलर के वेलवेट लगे हुए थे। फिर मेरे सारे वॉचेस सजा दिए, देखो कुछ इस तरह के दिख रहे हैं। इसके अंदर ना कुछ कुछ लगा हुआ था, मतलब डस्ट थोड़ा सा, और वो हटाना पड़ा मुझे। And now I am making Glucon D. Yes हम थके नहीं है एक्चुअली, पर मुझे ग्लूकॉन डी पीने का मन कर रहा है तो ग्लूकॉन डी पियेंगे हम। मैं दोनों के लिए बना रही हूँ, मुझे पेनी के लिए बनाने का मन कर रहा है, पर ग्लूकॉन डी के अंदर शुगर होती है ना, और शुगर ना लाइक डॉग्स they can not digest sugar. मैं गलती से मिठाई खिलाई थी एक बार और उसके बाद तबीयत खराब हो गया था उसको, डॉक्टर बहुत डांटे हमको कि मिठाई कौन खिलाता है अपने पेट को, मतलब थोड़ा बहुत इंटरनेट पे देख लिया करो, dog they can not digest sugar. फिर जाके उसके बाद से कभी भी कुछ भी नहीं देती है मैं, बहुत अभी आई कंट्रोल माई सेल्फ। और ये देखो अभी छत पे आए हैं हम, ये एरोप्लेन टेक ऑफ लैंडिंग आप हर रोज़ देखते हो, मैं हर रोज़ देखती हूँ पर मैं थक नहीं जाती हूँ, पता नहीं क्यों मुझे, मैं दिन भर यहाँ पे चौबीस घंटा बैठ कर टेक ऑफ लैंडिंग देख सकती हूँ। और सोचो कभी कभी आप लोग बोलते हो कि जॉब छोड़ दो, बताओ मैं जॉब कैसे छोड़ूँ, इतना ऑब्सेस्ड हूँ मैं मेरे जॉब के साथ। और ये पेनी और पेनी की डैडी यहाँ पे लाइट लेके खेल रहे हैं। मैं आपको थोड़ा सा आसपास दिखा रही थी, मौसम अच्छा है, आज बारिश हुई ना दिन भर थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत करके, तो गर्मी नहीं है बिल्कुल भी। और ये देखो आसपास ये सामने एक रास्ता है घर के बगल में और बहुत बिजी रहता है, पर आज संडे है ना तो इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पे ट्रैफिक कम है। अभी ना हम चले जाएंगे नीचे, फिर जाके हम खाना खाएंगे, पेनी को भी खाना खिलाएंगे। देखो हम आ गए हैं और ये देखो पेनी आई, पेनी के डैडी पहले ही आ गए थे, उन्होंने आके कैमरा ऑन किया एक्चुअली। तो हाँ बिहाइंड द सीन जो आप मुझे रिक्वेस्ट किए ना, उसके लिए मुझे एक दूसरा कैमरा भी चाहिए, नहीं तो मैं डमी कैसे बनाऊँ। तो मेरे पास अभी फ़िलहाल एक ही कैमरा है, my husband has a camera और मैं वो घर से मंगवाई, उनके घर पे है, वो अभी लेके आएंगे, किसी से मंगवाए हम, वो लाने के लिए दो दिन लगेगा। और वो कैमरा आने के बाद ना I will film the behind the scene video and you will enjoy it. मेरा जो स्ट्रगल है मैं आपको सामने से दिखाऊंगी, आपको तो पूरा दिखता नहीं है, हालांकि मैं बताती हूँ यहाँ पे आके आपको वॉइस ओवर में, और मुझे बताना पसंद है, शेयर करना पसंद है। जब आपके साथ शेयर करती हूँ ना, you guys are just like my friends, you know, मैं सब कुछ शेयर करती हूँ आपके साथ, सीरियसली। ऐसा बहुत ही कम बात है जो मतलब ऐसा है कि जो शेयर नहीं कर सकती तभी जाके वो सारी चीज़ शेयर नहीं करती, बाकी सारी चीज़ आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। ये खाना खाने के बाद देखो हम यहाँ पे आ गए हैं और मैं ड्रेस चेंज कर लिया। तो कितने बार ड्रेस चेंज की मैं, अभी शाम को एक बार एक ड्रेस पहन के गई और फिर आके फिर चेंज किया, फिर अभी चेंज किया, देखो <laughs> तो ऐसे ही करती रहती हूँ। अभी हम सो रहे हैं पेनी को लेके, पेनी के डैडी साइड में सो रहे हैं। हाँ तो यस गाइज, मैं आपके साथ नए vlog में मिलूंगी फिर से। इस vlog को मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ और आप अपना ध्यान रखना until the next time we meet again in my next video. उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई और अगर पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना गाइज। Bye, take care.